नमस्कार, Knowledge Point में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 15 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, Railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, Current Affairs, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों के सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर 1, बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? A Patna, B Saran, C Koshi, D Magadh. इसका सही जवाब है ए Patna. सवाल नंबर 2, बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन है? A Araria, B Aurangabad, C Bhojpur, D Buxar. इसका सही जवाब है बी औरंगाबाद। सवाल नंबर 3, हड़प्पा सभ्यता के किस स्थान से खगोलीय वेधशाला का प्रमाण मिला? A Chanhudaro, B Ropar, C Daimabad, D Dholavira. इसका सही जवाब है डी धौलावीरा। सवाल नंबर 4, किस युग में मानव भोजन संग्रह करने लगा? ए पुरापाषाण युग, बी मध्यपाषाण युग, सी नवपाषाण युग, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है सी नवपाषाण युग। सवाल नंबर 5, सिंधु घाटी सभ्यता में मनके बनाने के कारखाने कहाँ मिले हैं? A Harappa, B Chanhudaro, C Lothal, D Rangpur. इसका सही जवाब है बी चन्हुदरो। सवाल नंबर 6, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया? ए 1905 में, बी 1909 में, सी 1911 में, डी 1920 में। इसका सही जवाब है बी 1909 में। सवाल नंबर 7, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? A Britain, B Bharat, C Canada, D दक्षिण अफ्रीका। इसका सही जवाब है बी भारत। सवाल नंबर 8, भारत का संविधान इनमें से किस प्रकार का माना जाता है? ए नम्य, बी अनम्य, सी नम्य और अनम्य दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है सी नम्य और अनम्य दोनों। सवाल नंबर 9, क्लोरोफिल में कौन सा खनिज घटक पाया जाता है? A magnesium, B potassium, C calcium, D iron. इसका सही जवाब है ए मैग्नीशियम। सवाल नंबर 10, लौंग इनमें से क्या है? ए तना की गांठें, बी जड़ की गांठें, सी बंद कलियां, डी बीज। इसका सही जवाब है सी बंद कलियां। सवाल नंबर 11, भारत सरकार ने बजट सत्र 2021-22 में क्रिप्टो करेंसी पर होने वाली आय पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने की घोषणा की है? ए दस फीसदी, बी बीस फीसदी, सी चालीस फीसदी, डी तीस फीसदी।
इसका सही जवाब है तीस फीसदी। सवाल नंबर बारह, इनमें से किस भारतीय स्टार को प्रतिष्ठित लॉरेंस विश्व खेल पुरस्कार में ब्रेक थ्रू पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है? A PV Sindhu, B Neeraj Chopra, C Virat Kohli, D Lakshya Sen. इसका सही जवाब है बी नीरज चोपड़ा। सवाल नंबर तेरह, नियाग्रा जलप्रपात कहाँ स्थित है? ए यूनाइटेड किंगडम में, बी अफ्रीका में, सी ऑस्ट्रेलिया में, डी यूएसए में। इसका सही जवाब है डी यूएसए में। सवाल नंबर चौदह, भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है? ए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, बी केंद्रीयकृत अर्थव्यवस्था, सी मिश्रित अर्थव्यवस्था, डी साम्यवाद परक अर्थव्यवस्था। इसका सही जवाब है सी मिश्रित अर्थव्यवस्था। सवाल नंबर पंद्रह, पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? A Bill Gates, B Bill Clinton, C Charles Babbage, D Marconi. इसका सही जवाब है सी चार्ल्स बैबेज। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सवालों के सही जवाब दिए उनके नाम हैं नूनू कुमार, अजय कुमार, संतोष कुमार चौरसिया, अमित कुमार, प्रभात कुमार, संगीता कुमारी, सौरभ मिश्रा, अमन कुमार, नरेंद्र कुमार, रामदेव कुमार, प्रियंका सिंह, धीरज कुमार, रिंकू गुप्ता। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं हमें कमेंट में लिख कर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। साथ ही आपको हमारी यह सीरीज फायदेमंद लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि ये अन्य अभ्यर्थियों के भी काम आ सके। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।